चल रहा है उसमें हम कुछ मैंने आपको करा दिया था जो आपका टॉपिक था प्राकृतिक वनस्पतियाँ और वन्य जीव के बारे में, तो उसमें मैं आज आगे कराने वाला हूँ जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। देखिए, वनों से संबंधित कुछ कार्यक्रम और योजनाएं हैं जो मैं आपको आज कराने वाला हूं, ठीक है। तो यहाँ पर नोट करते चलें, वनों से संबंधित वनों से संबंधित महत्वपूर्ण कार्यक्रम और योजनाएं मैं आपको आज कराने वाला हूं, ठीक है। तो पिछली क्लास अगर नहीं देखी है तो वो भी जरूर देख ले, ठीक है। तो वहाँ पर भी मैंने आपको जानकारी दी है इसके बारे में पिछली क्लासों में भी, ठीक है। संबंधित कार्यक्रम और योजनाएं, ठीक है, कार्यक्रम और आपकी योजनाएं। तो यहाँ पर इस चीज़ को नोट कर लेना जो भी मैं आपको लिखवा रहा हूँ। Uttar Pradesh की आपकी परीक्षाओं के लिए, चाहे Junior Assistant का हो या Stenographer का हो, सभी एग्जाम्स में आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए, पहली बात करूँ यहाँ पर जो आपकी योजना थी उसकी बात की जाए तो वो आती है आपकी सामाजिक वानिकी योजना। सामाजिक वानिकी योजना, तो सामाजिक वानिकी योजना कब शुरू करी गई? सामाजिक वानिकी योजना, वानिकी योजना, तो इसकी शुरुआत की बात करूं तो ये कब करी गई थी आपकी? सत उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है, उन्नीस सौ उनासी में ये शुरुआत करी गई इसकी। और इसका जो महत्वपूर्ण उद्देश्य था वो क्या था आपका? फसलों उत्पादन में वृद्धि, ठीक है। इसका जो महत्वपूर्ण उद्देश्य था वो था आपका फल फसलों उत्पादन में वृद्धि करना, ठीक है, फसलों उत्पादन में वृद्धि करना, ठीक है। तो इस चीज़ को नोट करते चलें जो मैं लिखवा रहा हूँ, फसलों उत्पादन में वृद्धि करना, ठीक है। दूसरा था इसका बंजर भूमि को सही करना, ठीक है, बंजर भूमि से भी संबंधित था ये। और तीसरा जो संबंधित था वो सड़क, रेलवे, ठीक है, सड़क, रेलवे के नहरों और नहरों, ठीक है, और आपके नहरों, तो इनके इनके किनारे बंजर भूमि, ठीक है, सड़क, रेलवे, इनके किनारे क्या था? वृक्षारोपण करना था, ठीक है, नहरों के किनारे वृक्षारोपण करना था, ठीक है, वृक्षारोपण करना था इसका उद्देश्य, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना। दूसरी इसमें योजना जो थी वो थी आपकी सघन वृक्षारोपण कार्यक्रम, ठीक है। दूसरी जो चलाई वो चलाई इन्होंने सघन सघन वृक्षारोपण कार्यक्रम, वृक्षारोपण कार्यक्रम, तो इसकी बात करूं तो ये कब शुरू करी गई, तो ये आपकी 2005 और 6 में शुरू करी गई, ठीक है, 2005 और 6 में शुरू करी गई, ठीक है। और ये आपके प्रदेश के 22 जिलों में शुरू करी गई थी, ठीक है, प्रदेश के 22 जिलों में, ठीक है, जिलों में ये प्रारंभ करी गई शुरू में, ठीक है, प्रदेश के 22 जिलों में प्रारंभ करी गई। बाद में इसे अगर बात करूं तो बाद में 2008 में, ठीक है, बाद में 2008 में 48 जिलों में इसका विस्तार किया गया, ठीक है, 48 जिलों में इसका विस्तार किया गया इस योजना का, ठीक है। तो ये भी नोट कर लेना। चलिए उसके बाद इसमें आती है एक योजना आपकी ऑपरेशन ग्रीन। तो उसके बाद अगर बात करूं ऑपरेशन ग्रीन योजना की, देखिए जितनी भी योजना है आपकी पूछ लेता है तो इनको भी नोट कर लेना, ठीक है। ऑपरेशन ग्रीन योजना, तो ऑपरेशन ग्रीन योजना क्या थी अगर इसकी बात करूं तो ये जो थी ऑपरेशन ग्रीन योजना, देखिए तो इसका जो उद्देश्य था, या अगर बात करूं तो आपकी 1 जुलाई 2001 को प्रारंभ हुई, ठीक है, 1 जुलाई 2001 को। इसका उद्देश्य था वृक्षारोपण को बढ़ावा देना, ठीक है, इसका उद्देश्य क्या था, वृक्षारोपण को बढ़ावा देना, ठीक है, वृक्षारोपण को बढ़ावा देना, तो बढ़ावा देना इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य था, ठीक है। तो बस इतना ही याद करें इसमें। उसके बाद योजना आती है इसमें आपकी वानिकी योजना में, वो आपकी सहभागी वन प्रबंधन और निर्धनता उन्मूलन योजना, ठीक है, सहभागी सहभागी वन प्रबंधन, ठीक है, इनको नोट करते चलें, प्रबंधन एवं निर्धनता उन्मूलन योजना, निर्धनता उन्मूलन योजना, उन्मूलन योजना, ठीक है। देखिए इस ये योजना जो शुरू करी गई इसकी बात करूं तो ये आपकी 2008-9 में शुरू करी गई, ठीक है। और इसका जो मुख्य उद्देश्य था, जो मुख्य उद्देश्य की बात करूं तो इसका तराई, विंध्य और बुंदेलखंड में 14 जिलों में संचालित वन संरक्षण था, ठीक है। एक तो आपका तराई, तराई, विंध्य, ठीक है, तराई, विंध्य और बुंदेलखंड के 14 जिलों में, ठीक है, तराई, विंध्य, बुंदेलखंड के 14 जिले, बुंदेलखंड के 14 जिले, जो 14 जिले थे बुंदेलखंड के, चौदह जिलों। तो इनमें इनका उद्देश्य जो था वो जिलों में संचालित वन संरक्षण था, ठीक है, वन संचालित संरक्षण था, ठीक है। तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेने का मुख्य उद्देश्य क्या था, वन संचालित संरक्षण था इनका मुख्य उद्देश्य, ठीक है, वनों को संरक्षित किया जाए। उसके बाद अगली योजना जो इसमें आई वो थी आपकी वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना, ठीक है, वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना। तो ये योजना क्या थी, देखिए वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना। तो वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना ये आपकी कब शुरू करी गई, तो ये आपकी दो हज़ार सात आठ में, ठीक है, दो हज़ार सात आठ में ये शुरू करी गई, ठीक है, दो हज़ार सात आठ में ये आपकी शुरू करी गई, ठीक है। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था वृक्षारोपण और आपके वन्य जीव को संरक्षण को प्रोत्साहन देना, ठीक है, वृक्षारोपण यानी कि आपका वृक्षारोपण और आपका वन्य जीव को संरक्षण पे प्रोत्साहन देना, ठीक है, एवं वन्य जीव, वन्य जीव, ठीक है, वन्य जीव संरक्षण को प्रोत्साहन देना, संरक्षण को प्रोत्साहन देना, ठीक है। तो इस चीज़ को भी नोट कर लेना। उसके बाद अगली योजना जो आई वो थी आपकी ऑपरेशन ग्रीन। देखिए ऑपरेशन ग्रीन योजना आपकी एक जुलाई 2001 में भी आई थी और फिर उसके बाद आई ऑपरेशन ग्रीन 2007-8 में, ठीक है, ऑपरेशन ग्रीन के नाम से, ठीक है, ऑपरेशन ग्रीन। तो ऑपरेशन ग्रीन योजना आपकी फिर कब आई आपकी द्वारा, ये जो आई थी 2007-8 में, ठीक है, 7-8 में आई। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो वन क्षेत्र का विस्तार करना था, ठीक है, वन क्षेत्र का विस्तार करना, ठीक है, तो इसका मुख्य उद्देश्य था वन क्षेत्र का विस्तार करना। उसके बाद जो योजना आई आपकी वन की योजना, वो ग्रीन यूपी क्लीन यूपी, ठीक है। तो ग्रीन यूपी की बात करूं, green UP, green UP clean UP, green UP clean UP की योजना जो आई वो कब आई आपकी, अगर इसकी बात करें तो ये आई थी आपकी सात नवंबर दो हज़ार आठ, दो हज़ार पंद्रह में, ठीक है, सात नवंबर दो हज़ार पंद्रह में। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो आपका वृक्षारोपण था, ठीक है, मुख्य उद्देश्य क्या था इसका, वृक्षारोपण इसका मुख्य उद्देश्य था, ठीक है, मुख्य उद्देश्य क्या था, वृक्षारोपण। तो ये महत्वपूर्ण योजना थी जो आपकी चलाई गई, ठीक है, तो इन चीज़ों को नोट कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए तो आगे बात करता हूँ वन्य जीव संबंधित कार्यक्रम, और मैं आके बात कर लेता हूँ और क्या क्या था। देखिए जो कार्यक्रम चलाए गए और मैं आगे बताता हूँ। देखिए वन्य जीव संबंधी जो कार्यक्रम चलाए गए उसमें भी यहाँ पर नोट कर लेना एक चीज़, ठीक है, वन्य जीव संबंधी कार्यक्रम, तो इनको भी नोट करते चलना और ये भी कर लेना आगे, ठीक है। वन्य जीव संबंधी प्रमुख कार्यक्रम, प्रमुख कार्यक्रम तो वो क्या क्या थे और नोट कर लें यहाँ पर। देखिए पहला इसमें था, अगर उसकी बात करूँ तो पहले इसमें आता है आपका राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार योजना, ठीक है। तो ये कार्यक्रम चलाया गया राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार योजना, राष्ट्रीय चंबल चंबल वन्यजीव विहार योजना, विहार योजना। तो ये जो चलाई गई, देखिए अगर इसकी बात करूं ये कहाँ पर, कहाँ का स्टार्ट करी गई, तो ये आपकी जो चलाई गई थी ये आपकी Uttar Pradesh, ठीक है, Uttar Pradesh, मध्य प्रदेश और आपकी राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में ये चलाई गई, ठीक है। तो स्थान में आपका क्या जाएगा, Uttar Pradesh, मध्य प्रदेश और राजस्थान में। देखिए इसका उद्देश्य क्या था, अगर उद्देश्य की बात करूं तो इसका उद्देश्य जो था मगर और घड़ियाल प्रजनन को संरक्षण देना था, ठीक है। उद्देश्य क्या था, मगर, ठीक है, मगर घड़ियाल, ठीक है, घड़ियाल और आपका देखिए मगर घड़ियाल प्रजनन को संरक्षण देना था, ठीक है, मगर घड़ियाल प्रजनन को संरक्षण देना था, प्रजनन को संरक्षण देना था इस योजना का उद्देश्य, ठीक है, राष्ट्रीय चंबल वन वन्यजीव विहार योजना, ठीक है। उसके बाद इसमें एक और लिख लें, देखिए वो योजना थी आपकी घड़ियाल प्रजनन योजना। तो घड़ियाल प्रजनन योजना की अगर बात करूं, घड़ियाल प्रजनन योजना, प्रजनन योजना, तो ये जो थी, अगर इसकी बात करूं, देखिए इसका उद्देश्य क्या था, ये जो चलाई गई आपकी कहाँ पर, अगर स्थान की बात करूं तो ये आपकी शुरू करी गई आपकी लखनऊ कुकरेल, ठीक है, लखनऊ में आपकी कुकरेल में, ठीक है, लखनऊ कुकरेल में, कुकरेल, लखनऊ कुकरेल और आपकी करतियानी बहराइच में, ठीक है। तो इन चीज़ को नोट कर लेना यहाँ पर, बहराइच में कहाँ पर आपकी करतियानी में, करतिनिया में, ठीक है। तो यहाँ पर ये चलाई गई। इसका उद्देश्य की अगर बात करूँ तो इसका उद्देश्य क्या था, देखिए उद्देश्य की अगर बात करूँ तो इसका उद्देश्य था घड़ियाल प्रजनन का संरक्षण, ठीक है, घड़ियाल प्रजनन का संरक्षण, ठीक है, घड़ियाल प्रजनन का संरक्षण।
तो इन चीज़ों को भी नोट कर लेना। उसके बाद एक योजना चलाई गई, वो जो थी आपकी नाइट सफारी पार्क, ठीक है, नाइट सफारी पार्क, ठीक है, नाइट सफारी पार्क। तो ये योजना चलाई गई। इसका देखिए ये कहाँ चलाई गई, तो ये आपकी इटावा में, ठीक है, कहाँ पर चलाई गई, इटावा में। इसका जो उद्देश्य था उसकी बात करूँ तो इसका उद्देश्य क्या था, बब्बर शेर और लायन सफारी प्रजनन केंद्र का उद्देश्य था, ठीक है, बब्बर शेर, ठीक है, बब्बर शेर एवं आपका लायन सफारी, ठीक है, लायन सफारी प्रजनन केंद्र का उद्देश्य था, ठीक है, लायन सफारी प्रजनन केंद्र, तो ये इसका उद्देश्य था केवल, ठीक है। तो इस चीज़ को नोट कर लेना। जितने भी क्वेश्चन है देखिए सब आपके काम आने वाले हैं। तो जितने भी मैंने आपको कराए हैं ये सभी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस पे आपको नोट करके चलना है। मैं आपको कुछ आगे बताने वाला हूँ Uttar Pradesh के जो पक्षी विहार हैं वो कहाँ कहाँ हैं, ठीक है, तो उनको भी नोट कर लेना यहाँ पर आगे, ठीक है। और किस वर्ष उनके वो बनाए गए वो भी बताऊंगा। तो पक्षी विहार की बात कर लेते हैं। पक्षी विहार Uttar Pradesh के पक्षी विहार, ठीक है। तो यहाँ पर नोट करें आगे पक्षी विहार। तो पक्षी विहार कौन कौन से हैं, कहाँ पर स्थान पर है, कब उनकी शुरुआत करी गई, वो भी देखने वाले हैं, ठीक है। तो पहला आता है आपका शहीद चंद्रशेखर आज़ाद नवाबगंज में जो है आपका। देखिए पक्षी विहार की अगर बात करूं, शहीद शहीद चंद्रशेखर शहीद चंद्रशेखर चंद्रशेखर आज़ाद पक्षी विहार, आज़ाद पक्षी विहार, तो ये कहाँ पर है आपका? देखिए अगर इसकी बात की जाए तो इस ये है आपका उन्नाव में, ठीक है। कहाँ पर है आपका ये? उन्नाव में, ठीक है, उन्नाव में है। इसकी स्थापना वर्ष की बात करूं तो ये आपका उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना करी गई। इसके क्षेत्रफल की अगर बात करूं, क्षेत्रफल कितना है, ठीक है, तो क्षेत्रफल की बात करूं तो इसका 2.25 वर्ग किलोमीटर में ये फैला है, ठीक है, तो वर्ग किलोमीटर में ये फैला है। तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना। उसके बाद आगे बात करूं, दूसरा आता है आपका समसपुर पक्षी विहार, ठीक है, समसपुर पक्षी विहार। तो समसपुर पक्षी विहार की अगर बात करूं तो ये कहाँ पर है आपका? देखिए ये है आपका रायबरेली में, ठीक है, कहाँ पर आपका? रायबरेली में, ठीक है, रायबरेली में है। स्थापना की बात करूँ तो ये आपका उन्नीस सौ सतासी में हुआ। और ठीक है, देखिए तो ये आपका उन्नीस सौ सतासी में बना। अगर इसके क्षेत्रफल की बात करूं, जो क्षेत्र है, फल है वो कितना है इसका, तो वह सात पॉइंट नाइन वर्ग किलोमीटर में। ठीक है, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना। उसके बाद अगला है इसमें आपका लाख बहोसी पक्षी विहार। ठीक है, लाख बहोसी पक्षी विहार, लाख बहोसी पक्षी विहार। तो लाख बहोसी पक्षी विहार की बात करूं तो ये कहाँ पर है आपका, देखिए ये आपका कन्नौज में है। ठीक है, कहाँ पर है आपका, कन्नौज में। अगर स्थापना की बात करूं तो ये आपका उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना करी गई। और इसके क्षेत्रफल की अगर बात करूं, क्षेत्रफल की, तो क्षेत्रफल है इसका अस्सी पॉइंट टू फोर वर्ग किलोमीटर। ठीक है, इसका क्षेत्रफल है। उसके बाद आगे बात करते हैं सांडी पक्षी विहार। ठीक है, आगे आता है आपका सांडी पक्षी विहार, सांडी पक्षी विहार। तो सांडी पक्षी विहार की बात करूं तो ये कहाँ पर है आपका, देखिए तो ये आपका हरदोई में है। ठीक है, कहाँ पर है आपका, हरदोई में। इसकी जो स्थापना हुई थी, अगर उसकी बात करूं तो ये आपकी उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, तो इसके क्षेत्रफल की अगर बात करूं, क्षेत्रफल कितना है, तो क्षेत्रफल जो है इसका थ्री पॉइंट जीरो नाइन वर्ग किलोमीटर में ये फैला है। ठीक है, उसके बाद इसमें आता है अगला आपका, देखिए वो है आपका बखीरी बखीरा पक्षी विहार। ठीक है, आगे आपका बखीरा पक्षी विहार, तो बखीरा पक्षी विहार, तो ये कहाँ पर, अगर इसकी बात की जाए बखीरा पक्षी विहार, तो ये है आपका संत कबीर नगर में। ठीक है, संत कबीर नगर में इसकी जो स्थापना हुई थी, अगर उसकी बात करूं तो उन्नीस सौ अस्सी में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, उन्नीस सौ अस्सी में इसकी स्थापना हुई थी। क्षेत्रफल की अगर बात करूं, उसका क्षेत्रफल कितना है, तो इसका जो क्षेत्रफल है twenty eight point nine four वर्ग किलोमीटर में ये फैला है। ठीक है, उसके बाद आगे आता है इसमें आपका वो है ओखला पक्षी विहार। ठीक है, ओखला पक्षी विहार, तो ओखला पक्षी विहार की अगर बात करूं, ओखला पक्षी विहार, तो ये जो है देखिए इसके अगर बात करूं तो ये कहाँ पर आपका गौतम बुद्ध नगर में। ठीक है, गौतम बुद्ध नगर में है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो आपकी उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी। ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी। क्षेत्रफल की अगर बात करूं, उसका क्षेत्रफल कितना है, तो चार पॉइंट जीरो जीरो वर्ग किलोमीटर में ये फैला है। ठीक है, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना। ठीक है, उसके बाद अगला जो आता है वो है पार्वती अर्गा पक्षी विहार, ठीक है, पार्वती अर्गा पक्षी विहार, पार्वती अर्गा पक्षी विहार। तो ये कहाँ पर, अगर इसकी बात की जाए तो इसकी बात करूँ, देखिए ये जो है आपका गोंडा में है, ठीक है, कहाँ पर है आपका? गोंडा में। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। अगर क्षेत्रफल की बात करूँ कितने में है, देखिए तो ये आपका है दस पॉइंट एट फोर वर्ग किलोमीटर में, ठीक है, इतने में ये फैला है। उसके बाद आगे आता है आपका विजय सागर पक्षी विहार, ठीक है, विजय सागर पक्षी विहार, विजय सागर पक्षी विहार, तो ये कहाँ पर है आपका? अगर इसकी बात करूँ विजय सागर पक्षी विहार, देखिए तो ये आपका कहाँ पर है? महोबा में, ठीक है, कहाँ पर है? महोबा में, ठीक है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो आपकी उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी, ठीक है। क्षेत्रफल की अगर बात करूँ तो क्षेत्रफल कितना है इसका? टू पॉइंट सिक्स टू वर्ग किलोमीटर, ठीक है, ये क्षेत्रफल में फैला है। उसके बाद आगे आता है आपका पटना पक्षी विहार, ठीक है, पटना पक्षी विहार। तो पटना पक्षी विहार जो है अगर इसकी बात की जाए तो ये कहाँ पर है आपका? देखिए पटना पक्षी विहार कहाँ पर है आपका? एटा में, ठीक है, कहाँ पर है? एटा में। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, ठीक है। इसका क्षेत्रफल की अगर बात करूँ, क्षेत्रफल कितना है, देखिए इसका जो क्षेत्रफल है वन पॉइंट जीरो नाइन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। उसके बाद आगे आता है आपका समान पक्षी विहार, ठीक है, समान पक्षी विहार। तो समान पक्षी विहार की बात करूं तो ये कहाँ पर है आपका? देखिए तो समान पक्षी विहार जो है ये आपका मैनपुरी में है, ठीक है, कहाँ पर है आपका? मैनपुरी में है। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी, ठीक है। क्षेत्रफल की अगर बात करूं, जो क्षेत्रफल है इसका वो आपका पाँच पॉइंट टू सिक्स वर्ग किलोमीटर, ठीक है, तो इतना इसका क्षेत्रफल है। उसके बाद इसमें आता है आपका सूर सरोवर पक्षी विहार, ठीक है, सूर सरोवर पक्षी विहार, सूर सरोवर पक्षी विहार। तो ये जो है आपका, अगर इसकी बात करूँ सूर सरोवर की, तो ये आपका आगरा में है, ठीक है, कहाँ पर है आपका? आगरा में। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। अगर क्षेत्रफल की बात करूँ तो इसका क्षेत्रफल जो है चार पॉइंट जीरो थ्री वर्ग किलोमीटर, ठीक है, इसका क्षेत्रफल है। उसके बाद आगे बात करूं तो सूर सरोवर पक्षी विहार आपका आगरा में हो गया। उसके बाद अगला जो बात करेंगे वो है आपका सुरहा ताल पक्षी विहार, ठीक है, सुरहा ताल पक्षी विहार, सुरहा ताल पक्षी विहार, देखिए इसे जयप्रकाश नारायण के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, जयप्रकाश नारायण। तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना, जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार, ठीक है। तो ये कहाँ पर, अगर इसकी बात करूँ पक्षी विहार, तो ये जो है आपका, देखिए ये आपका बलिया में है, ठीक है, कहाँ पर है आपका, बलिया में। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो आपकी उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, ठीक है, कब हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगर इसके क्षेत्रफल की बात करूँ तो क्षेत्रफल कितना है इसका, तो थ्री तीन सौ देखिए चौंतीस पॉइंट थ्री टू आप वर्ग किलोमीटर में इसका क्षेत्रफल फैला हुआ है, ठीक है। तो इतने में इसका क्षेत्रफल फैला हुआ है, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं जो आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार, ठीक है, डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर, तो इनको देखिए जितने भी मैं लिखवा रहा हूँ ये एक बार नोट कर लेना, अंबेडकर पक्षी विहार। तो इसकी बात करूँ तो ये कहाँ पर है आपका, देखिए तो अंबेडकर पक्षी विहार जो है ये आपका प्रतापगढ़ में है, ठीक है, कहाँ पर है आपका, प्रतापगढ़ में, ठीक है। तो प्रतापगढ़ में है। इसकी जो स्थापना हुई थी तो उसकी बात करूँ तो ये आपकी दो हज़ार तीन में हुई थी, ठीक है, कब हुई थी, दो हज़ार तीन में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं शेखा झील पक्षी विहार, शेखा झील पक्षी विहार, तो शेखा झील पक्षी विहार की अगर बात करूं पक्षी विहार, तो ये कहाँ पर है आपका, तो इसकी बात की जाए ये आपका अलीगढ़ में है, ठीक है, कहाँ पर है आपका, अलीगढ़ में, ठीक है। इसकी जो स्थापना हुई थी दो हज़ार सोलह में, ठीक है, कब हुई थी, दो हज़ार सोलह में। क्षेत्रफल की अगर बात करूं इसकी तो क्षेत्रफल जो है इसका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, ठीक है। देखिए भीमराव पक्षी अंबेडकर विहार के क्षेत्रफल की अगर बात करूं तो इसका क्षेत्रफल भी नोट कर लें, जो इसका क्षेत्रफल है चार पॉइंट टू सेवन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार का। तो इसको भी नोट कर लेना और इसका भी नोट कर लेना, ठीक है। तो शेखा झील पक्षी विहार कहाँ पर है आपका, अलीगढ़ में, ठीक है। स्थापना कभी दो हज़ार सोलह में। तो लास्ट वाला जरूर याद रखना है क्योंकि जो करंट के होते हैं उनको पूछ लेता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को भी नोट करना।
चलिए आगे बात करेंगे। देखिए जितने भी मैंने कराए हैं ये आपके सभी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, तो इनको नोट कर लेना। आगे मैं पढ़ाऊँगा कल की क्लास में आपको जो वन्य जीव विहार है और आपके अलग हैं, तो उनको भी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। तो आज के टॉपिक में इतना ही, कल मिलेंगे फिर इसमें आगे के टॉपिक के साथ। इसमें प्राणी उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान, टाइगर रिजर्व, हाथी रिजर्व, ठीक है, तो मैं वो आप कल आपके टॉपिक में सारे करा दूंगा। तो आज के टॉपिक में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर अभी भी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।